स्वागत है। हिंदुस्तान और Bhagavad Gita एक दूसरे के पर्याय हैं और एक दूसरे की पहचान है। पर Bhagavad Gita की कहानी क्या है, उसका इतिहास क्या है? जॉन हॉली नाम के एक रिसर्चर ने 500 एडी से लेके 1500 एडी तक कोई 800 पैनल्स डिस्कवर किए जिनमें Krishna दिखाए गए हैं और उनको स्टडी किया। उन 800 पैनल्स में से सिर्फ 3 पैनल्स में Krishna को गीता का सार या उपदेश अर्जुन को देते हुए दिखाया है। बाकी सारे पैनल्स में Krishna को उनके यौवन के अवतार में दिखाया है जिसमें उनकी पूजा होती है। गीता और Krishna अलग कब हुए? गीता का अलग से प्रसार, प्रचार और उसकी प्रेस्टीज एस्टैब्लिश कब हुई, कैसे हुई, और Krishna से उसकी एक अलग पहचान कैसे बनी? आज हम उसको सोचेंगे और उसको डिस्कवर करने की कोशिश करेंगे। हिंदू स्क्रिप्चर्स में प्राइमरी टेक्स्ट होते हैं जिनको श्रुति बोलते हैं, वेद और उपनिषद उसमें आते हैं। सेकेंडरी टेक्स्ट्स जिनको स्मृति बोलते हैं, उसमें रामायण है, महाभारत है, पुराण है, और गीता क्योंकि भीष्म पर्व में आती है महाभारत के, ये एक सेकेंडरी टेक्स्ट है, स्मृति का हिस्सा। पर आपको जान के आश्चर्य होगा कि सनातन परंपरा में अगर किसी को आचार्य बनना है, किसी को ग्रेट टीचर बनना है, तो उसे उपनिषद, गीता और ब्रह्म सूत्रों के ऊपर कमेंट्री लिखनी जरूरी है। अगर वो नहीं लिखते हैं तो वो आचार्य नहीं बन सकते हैं। ये स्टेटस जो गीता को मिला है, उपनिषद और ब्रह्म सूत्रों के साथ उसको इक्वेट किया गया, वो इसलिए क्योंकि गीता के 700 वर्सेस, उसमें पूरे के पूरे 108 उपनिषद और 4 वेदों का एसेंस शामिल है। और इस चीज को रिकग्नाइज किया हमारे स्कॉलेस्टिक जो हमारी परंपरा है उसमें। कोई 320 से लेके 500 एडी तक गुप्ता काल चलता है, जिसमें गुप्ता साम्राज्य जो है हिंदुस्तान में अपना रूल कर रहा था। उस दौरान में क्योंकि गुप्ता जितने भी एम्परर्स थे वो वैष्णव थे, उन्होंने गीता को एस्टैब्लिश करने में और उसकी एक फाइनल शेप देने में बहुत काम किया है। और उससे पहले जो भी मैन्युस्क्रिप्ट्स थी वो बड़ी इजी मैन्युस्क्रिप्ट्स थी, लूज मैन्युस्क्रिप्ट्स थी, बट जो एक कंसोलिडेटेड मैन्युस्क्रिप्ट सीन पे आई है वो गुप्ता काल में आई है। 1920 से लेके 1960 तक भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट पूना में स्कॉलर्स बैठे और उन्होंने कोई 300 से ज्यादा मैन्युस्क्रिप्ट्स गीता की जो भी मिल गई उनको, उसको सामने रख के उसका विश्लेषण किया और जो फाइनल उन्होंने स्क्रिप्ट बनाई जो आज हम देखते हैं, वो स्क्रिप्ट गुप्ता काल की स्क्रिप्ट के साथ मिलती जुलती थी। तो जो आज हम देख रहे हैं इसकी कंसोलिडेशन गुप्ता काल में 320 से लेके 500 एडी के बीच में हुई है। जैसे ही गुप्ता काल में Bhagavad Gita की स्क्रिप्ट कंसोलिडेट होती है, उसके बाद अलग-अलग स्कॉलर्स Bhagavad Gita के ऊपर अपनी समझबूझ के हिसाब से और अपने सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से जो कुछ भी वो सोसाइटी में देखते हैं उसके बेसिस के ऊपर गीता को इंटरप्रेट और री इंटरप्रेट करते हैं। ये कमेंट्रीज गीता और धर्म को, वेद और उपनिषद के सार को जन-जन तक ले जाती है और ये काम बौद्धयान करते हैं 8वीं शताब्दी से पहले। 8वीं शताब्दी में शंकर करते हैं, 9वीं शताब्दी में भास्कर करते हैं, 10वीं शताब्दी में अभिनव गुप्त करते हैं, 11वीं शताब्दी में रामानुजा करते हैं, 12वीं शताब्दी में निम्बार्का करते हैं, 13वीं शताब्दी में माधव इसके ऊपर कमेंट्री करते हैं और साथ में ही मराठी में संत ज्ञानेश्वर अपनी ज्ञानेश्वरी लिखते हैं। इस एफर्ट्स से जब संस्कृत से उठ के रीजनल डायलेक्ट में गीता की इंटरप्रिटेशन शुरू हो जाती है तो आम आदमी तक गीता की पहुंच डेवलप हो जाती है। यहां तक कि 17वीं शताब्दी में अखो और नरहरि ने गुजराती में गीता के ऊपर अपनी कमेंट्री लिखी है। 19वीं शताब्दी में नागरस ने कन्नड़ा में गीता के ऊपर कमेंट्री लिखी है। इसके अलावा वल्लभ ने लिखी है, मधुसूदन सरस्वती ने लिखी है, राघवेंद्र तीर्थ ने लिखी है, चैतन्य महाप्रभु ने कमेंट्रीज लिखी है। और ये सब पूरे वेद और उपनिषद के सार को जो गीता में सम्मिलित है, आम आदमी तक ले जाने का काम करती हैं। जहां वेद और उपनिषद ईश्वर को एक एब्स्ट्रैक्ट की तरह प्रेजेंट करते हैं जिसको समझने के लिए दिमाग लगाना पड़ता है, Bhagvat Gita ईश्वर को एक ऐसे रूप में सामने रखती है जो प्यार करता है और प्यार चाहता है। इस वजह से गीता का अपना एक अलग अस्तित्व खड़ा हो जाता है। Bhagvat Gita के इस प्रचार और प्रसार से और जन जन तक इसकी पहुंच से जो बाकी कल्ट्स हैं सनातन धर्म के, हिंदुइज्म के, वो अपने हिसाब से अपनी गीताओं को डेवलप करना शुरू करते हैं। मेडिवल लिटरेचर जो है पुराण का, उसमें आपको राम गीता मिलती है, शिव गीता मिलती है, गणेश गीता मिलती है, देवी गीता मिलती है, यम गीता मिलती है। और उन सब का स्ट्रक्चर यही है कि जो डीटी है वो अपने डिसाइपल को या डिवोटी को लेक्चर दे रही है कि जीवन कैसे जीना है। पर इन सब गीताओं के कंपटीशन में अल्टीमेटली Bhagvat Gita ही विजयी होती है और मान्यता प्राप्त करती है। यहां तक कि यह माना जाता था एक टाइम के ऊपर कि जैसे बाइबल है या जैसे कुरान है, वैसे ही हिंदुइज्म में गीता है। क्योंकि वेस्ट में लोगों को यह आइडिया नहीं था कि मल्टीपल सीक्रेट टेक्स्ट हो सकते हैं, उनको सिर्फ एक बुक के बारे में पता था। ये भ्रांति जो है इसको डिस्पेल करने की कोशिश करते हैं अकबर, जब वो अबुल फजल को बोलते हैं कि आप Bhagvat Gita की पर्शियन में ट्रांसलेशन कीजिए। जेसुइट मिशनरी थे फ्रांसिस्को बेंची, वो 16वीं शताब्दी में गीता की लैटिन में ट्रांसलेशन करते हैं और 16वीं शताब्दी में ही स्टेनिस्लाव ग्रोचोस्की Bhagvat Gita को पोलिश में ट्रांसलेट करते हैं लैटिन ट्रांसलेशन के बेस पे, और उसके बेसिस के ऊपर अंग्रेजी में भी ट्रांसलेशंस होती हैं, पर इनका इतना इंपैक्ट नहीं होता है। और फिर सीन के ऊपर अपीयर करते हैं अंग्रेज और अंग्रेजी, और वो Bhagvat Gita की कैसे सर्विस करते हैं ये अपने आप में एक अनूठी कहानी है, और उसे सुनिए अगले पार्ट।